Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका Ancient History of India या भारत के प्राचीन इतिहास के लेक्चर नंबर 27, लेक्चर नंबर 27 में। दोस्तों, आज का हमारा लेक्चर नंबर 27, लेक्चर नंबर 27, इंटरैक्शन इन इनोवेशंस का जो 500 साल का पीरियड रहा 200 बीसी से लेके 300 CE, इस सब सीरीज का छठा पार्ट है, सिक्स्थ लेक्चर है। और दोस्तों, हमारे प्रीवियस लेक्चर, इस लेक्चर या फ्यूचर लेक्चर्स के लिए जो हमारा मेन रेफरेंस मटेरियल है, चाहे इंग्लिश मीडियम हो या हिंदी मीडियम हो, वो है a history of ancient and early medieval India by Upendra Singh, प्राचीन एवं पूर्व मध्यकालीन भारत का इतिहास बाय उपेंद्र सिंह जी। और दोस्तों, लेक्चर नंबर 26 जहां हमने खत्म किया वहीं से आज का हमारा लेक्चर 27 शुरू होगा। एक क्विक रिकैप हो जाए हमारे पिछले लेक्चर, लेक्चर नंबर 26 का। पिछले लेक्चर में, लेक्चर नंबर 26 में हमने चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आपके साथ शेयर किया। सबसे पहले हमने डिटेल में बात की इंडो रोमन ट्रेड, कि किस तरीके से इंडियन सबकॉन्टिनेंट का डिफरेंट डिफरेंट आइटम्स में, जिसके बदले में रोम से, ग्रीक एम्पायर से, मेडिटेरेनियन से हमें काफी अमाउंट में, भारी मात्रा में गोल्ड कॉइन्स प्राप्त होते थे, किस तरीके से वो उस वक्त फंक्शन कर रहा था, कौन-कौन से आइटम्स एक्सपोर्ट करते थे, साथ ही साथ कैसे इंडिया सिल्क रूट के लिए भी एक ऑल्टरनेटिव डेस्टिनेशन के तौर पे, कि पहले वो चीजें चाइना से होते हुए सिल्क रूट के थ्रू इंडियन पोर्ट्स पे आएंगी, फिर इंडियन पोर्ट से ये सभी चीजें एक्सपोर्ट की जाएंगी मेडिटेरेनियन में या रोमन एम्पायर में। सेकंड सब टॉपिक रहा हमारा कि ये तो बात हो गई एक साउथ ईस्ट एशिया के साथ ट्रेड की, बात हो गई इंडो रोमन ट्रेड की, लेकिन ट्रेडर्स हों, ट्रेड है, उसका सिर्फ इकोनॉमिक एक्टिविटी के अलावा बाकी एरियाज में क्या इंपैक्ट होता है, क्या रोल होता है, उसके बारे में भी एक शॉर्ट डिस्कशन हमने आपके साथ किया। किस तरीके से रिलीजन को फैलाने में, कल्चरल सिस्टम को फैलाने में, एक्सचेंजेस में, इकोनॉमिक एक्सचेंजेस हो, पीपल टू पीपल एक्सचेंजेस हो, रिलीजियस एक्सचेंजेस हो, कल्चरल एक्सचेंजेस हो, बुद्धिज्म का स्प्रेड हो, डिफरेंट डिफरेंट प्रैक्टिसेस हो, इन सभी में ट्रेड और ट्रेडर्स दोनों बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके बाद हमने बात की कि जो सोशल चेंजेस हमें देखने को मिले नॉर्थ इंडिया में और नॉर्थ इंडिया के साथ साथ डेक्कन इंडिया या साउथ इंडिया में, और वो चेंजेस चाहे वर्णा सिस्टम में हो, कास्ट सिस्टम में हो या जेंडर इक्वालिटी को लेकर उस वक्त रहे हों। और लास्ट जो टॉपिक रहा हमारे लेक्चर नंबर 26 का, वो रहा कि किस तरीके से साउथ इंडिया में अर्ली हिस्टोरिकल टाइम्स में सोसाइटी को इवॉल्व होते हुए देखा गया।
और आज का हमारा जो लेक्चर नंबर 27 है, इसमें हम और चार नए टॉपिक्स के बारे में आपसे इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस पूरे 500 साल के पीरियड में, मतलब कि 200 बीसी से लेके 300 सीई के पीरियड में फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट्स क्या रहे, क्या रही आस्तिक स्कूल्स, क्या रही नास्तिक स्कूल्स। उसके बाद हम बात करेंगे कि यक्ष, यक्षीज, नागाज, नागीज, इनकी वर्शिप को लेके इस पीरियड में किस तरह की प्रैक्टिसेस, क्या थॉट प्रोसेस रही। फिर हम बात करेंगे इस 500 साल के पीरियड में जो वैदिक रिचुअल्स थे वो किस तरीके से इवॉल्व या कंटिन्यू होते हुए देखे गए। और लास्ट में आज के लेक्चर को हम क्लोज करेंगे कि पुराणिक हिंदुइज्म का राइज या उदय इस पीरियड में होते हुए देखा गया, क्या उसके इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स थे, क्या उसका बैकग्राउंड था, क्या उसकी फाउंडेशन थी, क्या उसकी एवोल्यूशन प्रोसेस इस वक्त देखी गई। दोस्तों तो आइए शुरू करते हैं आज के पहले टॉपिक को। आज सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस पूरे 500 साल के पीरियड में जिसने आज तक एक मेजर इंपैक्ट छोड़ा है इंडियन सोसाइटी के ऊपर, इंडियन फिलोसॉफिकल थॉट प्रोसेस के ऊपर, और सिर्फ इंडियन ही नहीं, मैं तो कहूंगा ग्लोबल वर्ल्ड स्टेज पे भी इस थॉट प्रोसेस का बहुत मेजरली इंपैक्ट देखा जाता है। उसके बारे में बात करेंगे दो इंपॉर्टेंट जो फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट्स रहे इस 500 पीरियड के दौरान। आज हम बात करेंगे आस्तिक और नास्तिक फिलोसॉफिकल स्कूल्स के बारे में। ये जो डिस्टिंक्शन है कि रिलीजन एक अलग चीज है, फिलोसॉफी एक अलग चीज है, ये मॉडर्न डे डिस्टिंक्शन अगर आप Ancient History में चले जाएं तो शायद इतना क्लियर कट नहीं रहा। मतलब उस वक्त तो जो रिलीजन है रफली वही फिलोसॉफी है, या जो फिलोसॉफी है रफली उसको आप रिलीजन भी कह सकते हैं। आज की तारीख में कई सारे इवॉल्व इंटेलेक्चुअल्स का यह कहना है कि किसी की फिलोसॉफी कुछ हो सकती है, लेकिन हो सकता है वो किसी और रिलीजन को फॉलो करते हों। लेकिन शायद ये जो क्लियर डिस्टिंक्शन है फिलोसॉफी और रिलीजन में Ancient History में, एंशिएंट टाइम्स में इतना क्लियर कट देखा नहीं गया। और अगर हम इंडियन फिलोसॉफिकल ट्रेडिशंस की बात करें तो वो अलग-अलग एक्सप्लेनेशंस हमें देते हैं कि रियलिटी, नेचर, नॉलेज को किस तरीके से आप देख सकते हैं। और चाहे कोई भी फिलोसॉफी हो, कोई भी फिलोसॉफिकल स्कूल हो, कोई भी थीम हो, आइडियोलॉजी हो, Ancient India में सभी का जो अल्टीमेट एम देखा गया वो रहा सैल्वेशन, लिबरेशन या मोक्ष की प्राप्ति। और धीरे-धीरे टाइम के साथ ये जो फिलॉसफी रही, थॉट प्रोसेस रही, फिलोसॉफिकल थॉट रहा या फिलोसॉफिकल स्कूल्स रही, इनको रिलीजन ट्रेडिशन के साथ एसोसिएट होता देखा गया।
अगर हम एक इंडिजीनियस टर्म की बात करें कि फिलॉसफी जो कि एक इंग्लिश वर्ड है, अगर इसको हम इंडियन या भारतीय सभ्यता के हिसाब से देखें तो क्या उसके लिए सही शब्द होगा? उसके लिए जो सही शब्द है वो है दर्शन। दर्शन का मतलब व्यू, कि किस तरीके से आप चीजों को व्यू करते हैं, कैसे किसी चीज के बारे में आप दर्शन करते हैं। एक और इंपॉर्टेंट टर्म जिसको कहा गया अन्वीक्षिकी। अन्वीक्षिकी का मतलब है लुकिंग एट, किस तरीके से लॉजिक रीजनिंग के साथ, किस तरीके से लॉजिकल रीजनिंग के साथ आप चीजों को व्यू करते हैं, एनालाइज करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, चैलेंज करते हैं, उनसे इन्फ्रेंस आप ड्रॉ करते हैं। अगर आप एक क्लासिफिकेटरी सिस्टम यूज करें जो अर्ली इंडियन फिलोसॉफिकल स्कूल्स हैं, तो उसको आप दो पार्ट्स में डिवाइड कर पाएंगे, आस्तिक स्कूल और नास्तिक स्कूल। जो आस्तिक स्कूल है वो कहती हैं कि हमारी जो सेंट्रल थीम है, जितनी भी स्कूल्स आस्तिक स्कूल ऑफ फिलोसफी को फॉलो करती हैं, वो वेदास की जो अथॉरिटी है उसको सुप्रीम मानती हैं, उसको किसी भी तरीके से चैलेंज वो नहीं करती हैं। और धीरे-धीरे आस्तिक स्कूल्स को छह अलग-अलग classical systems of Hindu philosophy में बांटा गया। आस्तिक का एग्जैक्ट ऑपोजिट है नास्तिक स्कूल। नास्तिक स्कूल का मतलब जिन्होंने वेदास की अथॉरिटीज को नहीं माना, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया वेदास की अथॉरिटी को। और इस नास्तिक स्कूल में कौन-कौन से स्कूल्स आ सकते हैं? Buddhist, Jaina and Charvaka. Buddhist, Jaina या बुद्धिज्म एंड जैनिज्म के बारे में हम पहले के लेक्चर्स में बहुत डिटेल में आपके साथ चर्चा कर चुके हैं। तो आज के पहले टॉपिक की शुरुआत हम करेंगे नास्तिक स्कूल के, जो तीसरा स्कूल रहा चरवाका स्कूल, उसके बारे में एक शॉर्ट डिस्कशन के साथ। और इससे पहले कि हम चरवाका स्कूल के बारे में थोड़ी डिटेल में आपके साथ चर्चा करना शुरू करें, यह भी हमें समझना होगा कि नास्तिक स्कूल ऑफ थॉट में बुद्धिज्म, जैनिज्म, चरवाका के साथ जो आजीविकास थे वो भी इस पीरियड में फ्लरिश करते हुए देखे गए। चरवाका स्कूल, जिसको लोकयत के नाम से भी जाना जाता है, इसका मतलब एक ऐसा स्कूल, एक ऐसी फिलॉसफी जो आम लोगों के बीच में डेवलप हुई हो, पनपी हो, इवॉल्व हुई हो। और स्कूल के जो टेनेंट्स हैं वो कहते हैं कि ये सारी चीजें कि Charvaka school of thought process या फिलॉसफी एग्जैक्टली क्या है, इसके बारे में हमें एक सूत्र मिलेगा जिसको कंपोज किया बृहस्पति ने, लेकिन ऐसा कोई टेक्स्ट हमें सर्वाइव करते हुए नहीं देखा गया। तो आप सोच रहे होंगे कि अगर कोई मेन टेक्स्ट चरवाका स्कूल का हमें मिला ही नहीं तो उसके बारे में फिर हमें कहां से नॉलेज मिलती है। Charvaka school of Indian philosophy या Charvaka school of ancient Indian philosophy के बारे में जो हमें डिटेल्स मिलती हैं वो खुद के टेक्स्ट के बजाय जो राइवल स्कूल्स हैं, मतलब कि जो आस्तिक स्कूल्स हैं, उनसे हमें इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। और जो राइवल स्कूल्स हैं उनके जो टेक्स्ट हैं उसमें बहुत सारे रेफरेंसेस ये बताते हैं कि जो चरवाका स्कूल के फॉलोअर्स थे या ये जो स्कूल ऑफ फिलॉसफी रही, इन्होंने वेदास की या ब्राह्मण्स की अथॉरिटी को मानने से मना कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। In fact Charvaka school of philosophy ने जो सेक्रीफाइस है उसकी क्या एफिशिएंसी है, उसकी क्या इफेक्टिवनेस है, इसको भी क्वेश्चन करना शुरू किया। उन्होंने कई सारे एग्जांपल्स देना शुरू किया। उन्होंने कहा कि अगर ब्राह्मणिज्म के हिसाब से, वेदास के हिसाब से अगर हम किसी यज्ञ में कोई आहुति चढ़ाते हैं और वो उस तरीके से सीधा भगवान के पास पहुंच जाती है, तो अगर मान लीजिए कोई ट्रैवलर हो, ज्यादा डिस्टेंस पे हो, भूखा हो, प्यासा हो, उसको अगर मैं घर में एक यज्ञ के थ्रू आहुति चढ़ाऊं तो क्या ये खाना और पानी उन तक पहुंच पाएगा? हो सकता है इन स्कूल ऑफ थॉट्स के साथ आप अग्री करते हो, डिसएग्री करते हो, हमें सिर्फ हिस्ट्री के स्टूडेंट की तरह इनको समझना होगा। इस एथिस्ट स्कूल का थॉट प्रोसेस रहा कि ये जो आइडियाज हैं, इटर्नल सोल की आत्मा कभी मरती नहीं, रीबर्थ पुनर्जन्म, या जो लॉज हैं कर्म के, पुण्य के, इनको हम नहीं मानते। चरवाका स्कूल ऑफ फिलोसफी ने कहा कि हम मटीरियलिस्टिक डॉक्ट्रिन फॉलो करेंगे। उन्होंने कहा कि बॉडी और कॉन्शियसनेस ये बनते हैं मैटर के डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन से। उन्होंने कहा कि सिर्फ हम एक ही बेसिस मानेंगे नॉलेज का, और वो बेसिस होगा कि जो हमारे सेंसेस परसीव कर सकते हैं। अगर मैं टच कर सकता हूं, मैं देख सकता हूं, उसी चीज को मैं नॉलेज मानूंगा। ऐसी चीज जिसको मैं देख नहीं सकता, महसूस नहीं कर सकता, सेंस नहीं कर सकता, उसको मैं बिल्कुल भी बिलीव नहीं करूंगा। और चरवाका स्कूल ने ये जो डिस्टिंक्शन है, फर्क है गुड और बैड एक्शंस के बीच में, अच्छे और बुरे कर्मों के बीच में, इसको भी रिजेक्ट करना शुरू किया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो लाइफ के प्लेजर्स हैं इनको आपको एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि चरवाका स्कूल की खुद की टेक्स्ट हमें मिली नहीं, ये सारे आइडियाज की इस तरह का शायद थॉट प्रोसेस होगा चरवाका स्कूल के फॉलोअर्स का, ये इंफॉर्मेशन मिलती है इनकी राइवल स्कूल्स के टेक्स्ट से। सो ये भी हो सकता है कि शायद इतने extreme belief system Charvaka school के उस वक्त ना रहे हों, लेकिन इसको शायद डीमीन करने के लिए हो सकता है कि जो राइवल फिलोसॉफिकल स्कूल्स थी उन्होंने जानबूझकर इस तरीके से पोर्ट्रे करना चरवाका स्कूल को शुरू कर दिया हो। बाद के जो टेक्स्ट हैं वो चरवाका स्कूल को दो अलग-अलग स्कूल्स में तोड़ते हैं। पहला रहा धुरता और दूसरा रहा शुशिकता। डिटेल्स दोनों की लैकिंग है। जो पहला रहा धुरता, वो कहते हैं कि सिर्फ चार एलिमेंट्स हैं, earth, water, air and fire, मतलब पृथ्वी, पानी, हवा और अग्नि, यही सिर्फ एग्जिस्ट करते हैं। और उन्होंने कहा कि जो बॉडी है ये एटम से मिलके बनती है, लेकिन किसी तरह के आत्मा के कॉन्सेप्ट को उन्होंने पूरी तरह रिजेक्ट किया। वहीं चरवाका स्कूल का जो दूसरा स्कूल रहा जिसको कहा जाता है सुशिक्षिता चरवाका, उन्होंने कहा कि आत्मा के आइडिया को हम एक्सेप्ट करते हैं लेकिन ये बॉडी से अलग होती है। और उन्होंने कहा कि हम आत्मा को तो मानते हैं लेकिन आत्मा इटर्नल नहीं है, मतलब ऐसी चीज नहीं है जो कभी मरे ही ना, डिस्ट्रॉय ही ना। उन्होंने कहा जब तक बॉडी है तब तक ही आत्मा है, जब बॉडी खत्म हो जाएगी तो आत्मा भी उसके साथ ही खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों ये रहे हमारे नास्तिक स्कूल ऑफ थॉट प्रोसेस, नास्तिक school of philosophy, Buddhism, Buddhist, Jainism, Jaina या चरवाका स्कूल। बुद्धिज्म के बारे में, जैनिज्म के बारे में हम बहुत पहले डिटेल में बात कर चुके हैं। चरवाका स्कूल के बारे में आज हमने छोटी सी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की कि नास्तिक स्कूल ऑफ फिलोसफी ने वेदास के अथॉरिटीज को, ब्राह्मण्स के अथॉरिटीज को मानने से इंकार किया, सेक्रीफाइसेस की जो फिलोसफी रही वेदास की या ब्राह्मण्स की उसको मानने से इंकार किया। उन्होंने कहा कि जो हमारे सेंसेस देख सकते हैं, समझ सकते हैं, फील कर सकते हैं, सिर्फ उसी को हम नॉलेज का बेस बनाएंगे। चरवाका स्कूल दो स्कूल्स में ब्रेक डाउन हो गई, टूट गई, क्लासिफाई हो गई, धुरता एंड सुशिक्ता। धुरता की डिटेल्स या सुशिक्ता की डिटेल्स हमें बहुत ज्यादा देखने को नहीं मिलती हैं। चार सिर्फ एलिमेंट्स हैं, earth, water, air and fire. Body मिलके बनती है एटम से, और धूर्ता स्कूल ने कहा हम सोल को नहीं मानते, आत्मा को नहीं मानते। वहीं सुशिक्ता चरवाका स्कूल ने कहा हम आत्मा के कॉन्सेप्ट को मानते हैं लेकिन बॉडी से अलग है, इटर्नल नहीं है। जब बॉडी डिस्ट्रॉय मर जाती है उसके साथ हमारी आत्मा भी मर ही जाएगी। अब मूव करते हैं जो सेकंड स्कूल ऑफ फिलोसफी रही जिसको कहते हैं आस्तिक ट्रेडिशन। आस्तिक ट्रेडिशन के छह अलग-अलग तरह के सिस्टम्स या तीन इंटर रिलेटेड पेयर्स हमको देखने को मिलते हैं। ये आस्तिक ट्रेडिशन की शुरुआत इस पीरियड के दौरान ही होती हुई दिखाई देती है, लेकिन आस्तिक ट्रेडिशन धीरे-धीरे छह अलग-अलग स्कूल्स या सिक्स सिस्टम्स में जो इवॉल्व हुआ, ये हमें बाद में मेडिवल पीरियड के दौरान होता हुआ दिखाई देता है। ये जो स्कूल्स हैं इनको इंटर रिलेटेड पेयर्स माना जाता है, जैसे कि पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा। उत्तर मीमांसा को वेदांता भी कहा जाता है। सिमिलरली न्याय और Vaisheshika school of Astik ancient Indian philosophical school. इसी तरीके से Nyaya and Vaisheshika schools of ancient Indian philosophy. Similarly Samkhya and yoga. अब एक एक करके बात करना शुरू करते हैं।
छह के छह सिस्टम्स, इनका एग्जैक्ट ओरिजिन कब रहा ये पिन पॉइंट कर पाना बहुत मुश्किल है, ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है। और इनके जो सूत्राज रहे हैं इतने क्रिप्टिक रहे हैं कि उनसे इंटरप्रिटेशन करना, कमेंट्रीज करना, इन्फ्रेंसेस ड्रॉ कर पाना बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। अलग-अलग लोग अलग-अलग चीजें उनसे इन्फर करते हैं, अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से उनको इंटरप्रेट भी करते हैं, अलग-अलग तरह की कमेंट्रीज भी हमें मिलती हैं। इसका मतलब जो फिलोसॉफिकल ट्रेडिशन है उसमें हो सकता है अपने बारे में कुछ कहा जाए, लेकिन जो उसका rival tradition school of thought होगा वो इस स्कूल के बारे में शायद कुछ और ही इंफॉर्मेशन आपको दे। बहुत फिलोसॉफिकल डिबेट्स हुई है इसके बारे में अलग-अलग इंटेलेक्चुअल लोगों के बीच, लेकिन एक एग्जैक्ट पिन पॉइंट कर पाना कि क्या ओरिजिन रहा एग्जैक्टली, कैसे ये उस वक्त इवॉल्व रही, क्या एग्जैक्ट टेनेट्स रहे, इसके बारे में आज भी बहुत बड़ी डिबेट्स हैं। क्या इनकी अथॉरिटीज रही, इसके बारे में कौन-कौन डिबेटर्स रहे, कौन इनके ऑडियंस रहे, कौन इनके पेट्रन्स रहे, ये पूरी तरह विदाउट डाउट या विदाउट कंफ्लिक्ट आज भी स्टैब्लिश कर पाना बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, बहुत ज्यादा मुश्किल है। चलिए जो इंफॉर्मेशन हमारे पास है उससे शुरू किया जाए। जो पहला स्कूल ऑफ आस्तिक एंशिएंट इंडियन फिलोसॉफिकल स्कूल है जिसको कहा जाता है मीमांसा। मीमांसा का मतलब है एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन का मतलब किसी चीज को एक्सप्लेन करना। और ये एक्सप्लेनेशन किस चीज की करते हैं? ये एक्सप्लेनेशन करते हैं वेदास की, क्योंकि आस्तिक ट्रेडिशन तो वेदास की अथॉरिटी को कंप्लीटली अनचैलेंज्ड मानते हैं, पूरी तरह स्वीकार करते हैं वेदास की अथॉरिटी को, ब्राह्मणिकल ट्रेडिशंस को। मीमांसा हमें एक्सप्लेन करती है वैदिक टेक्स्ट को, वो बताती हैं कि किस तरीके से वेदास को नेचर पॉइंट ऑफ व्यू से या सैक्रिफिशियल रिचुअल स्टैंड पॉइंट से हमें पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए, उनको अप्रोच करना चाहिए। और एक बहुत इंपॉर्टेंट थिंकर रहे मीमांसा स्कूल के, जिनको हम जानते हैं जैमिनी के नाम से, और इन्होंने ही लिखा मीमांसा सूत्रा, जो ऐसा लगता है रफली सेकंड सेंचुरी बीसी के आसपास लिखा गया होगा। जो मीमांसा स्कूल है ये कहते हैं कि वेदास की अथॉरिटी धर्मा के ऊपर भी अनचैलेंज्ड है, इटर्नल है, हमेशा रहेगी, वेदास ही गवर्न करेंगे धर्मा को। जैमिनी ने यह भी कहा कि जो वैदिक रिचुअल टेक्स्ट हैं किस तरीके से धर्मा के इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, कैसे धर्मा को ऑपरेशनलाइज करने के लिए, फंक्शनल करने के लिए वेदास में जो मेथड्स दिए हुए हैं, रिचुअल्स दिए हुए हैं, सैक्रिफाइस उसका एक बहुत सेंट्रल पार्ट है। उन्होंने यह भी कहा कि जो ग्रामेरियंस ने रूल्स ऑफ लैंग्वेज बनाए हैं उस तरीके से ही हमें वेदास को पढ़ना चाहिए ताकि एग्जैक्ट मीनिंग क्या है वेदास का वो एग्जैक्टली आपको समझ में आए, क्या रिचुअल्स हैं वो क्यों हैं, कैसे करने हैं ये समझ में आए, सैक्रिफाइस इंपॉर्टेंट क्यों है ये आपको समझ में आए, कैसे परफॉर्म करना है ये आपको समझ में आए।
इस स्कूल को इवेंचुअली पूर्व मीमांसा कहा जाने लगा, इसको दूसरे स्कूल से डिस्टिंग्विश या अलग क्लासिफाई करने के लिए। जो दूसरा स्कूल रहा जिसको कहा जाता है उत्तर मीमांसा या वेदांता भी जिसको कहा जाता है, उसकी भी जो रूट्स हैं वैदिक ट्रेडिशन में ही हैं। जो अर्ली मीमांसा डॉक्ट्रिन है उसमें कहा जाता है कि गॉड्स शायद इतने रेलिवेंट नहीं है, सेक्रीफाइस ज्यादा रेलिवेंट हैं, वेदास ज्यादा रेलिवेंट हैं। लेकिन जैसे जैसे मीमांसा स्कूल ऑफ फिलोसफी इवॉल्व होती चलेगी, उन्होंने धीरे धीरे सुप्रीम गॉड की एग्जिस्टेंस को एक्नॉलेज या मानना स्वीकार कर दिया। जो पूर्व मीमांसा है फोकस करती है सैक्रिफिशियल एक्ट्स पे, वहीं जो उत्तर मीमांसा है जिनको आप वेदांता भी कहते हैं, ये फोकस करते हैं नॉलेज पे। और नॉलेज आपको कहां से मिलेगी? नॉलेज मिलेगी उपनिषद के इंटरप्रिटेशन से। इसके अलावा एक जो बहुत इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है मीमांसा स्कूल की, जिसको कहा जाता है वेदांता सूत्रा या फिर बदरायन की ब्रह्म सूत्रा भी। और यह भी ऐसा लगता है कि मीमांसा सूत्र के साथ साथ ही रफली सेम टाइम को ही बिलोंग करती होंगी। ये जो उत्तर मीमांसा या वेदांता स्कूल ऑफ थॉट रहा और जिसकी इंपॉर्टेंट टेक्स्ट वेदांता सूत्र रही, वो ये भी कहते हैं कि अल्टीमेटली सभी के लाइफ का जो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है वो है कि आप ब्रह्म के बारे में कैसे जानें, किस तरीके से उपनिषद्स में जो इंफॉर्मेशन हमें दी हुई है ब्रह्म के बारे में, उसको आप पढ़ें, उसके बारे में आप नॉलेज गेन करें। उन्होंने कहा कि सबसे ज्यादा किसी भी चीज का, सभी चीजों का अगर फोकस होना चाहिए, एम्फेसिस होना चाहिए, तो किस पे होना चाहिए? ब्रह्म के ऊपर। चाहे मीमांसा हो या वेदांता हो, दोनों ने ही वेदास को अल्टीमेट सोर्स माना नॉलेज का, जिसकी अथॉरिटी को कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता। इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा कि जैसे कई सारे इश्यूज हैं, जैसे प्रमाणास, मतलब क्या नॉलेज होगा, उसका क्या एग्जैक्ट ग्राउंड होगा, उसका क्या प्रमाण है, इसके बारे में भी अलग-अलग तरह के व्यूज हमको मिलते हैं मीमांसा और Vedanta school of ancient Indian philosophical thought process. इसके अलावा जो वेदांता है, वेदांता का मतलब हो गया आपका उत्तर मीमांसा। उत्तर मीमांसा अगर आप पूर्व मीमांसा के कॉन्ट्रास्ट में देखें तो एम्फेसाइज करती हैं कि जो पाथ टू नॉलेज है, अगर आपको सच में नॉलेज प्राप्त करनी है, जनना, वो आपको मिलेगी पुराणों से, वो आपको मिलेगी उपनिषद से। वहीं जो पूर्व मीमांसा है वो कहते हैं कि आपको कर्म पे ज्यादा फोकस करना होगा, सेक्रीफाइस पे ज्यादा फोकस करना होगा अगर आपको नॉलेज चाहिए तो। इसका मतलब पूर्व मीमांसा का फोकस रहा सेक्रीफाइस, वहीं उत्तर मीमांसा का फोकस रहा उपनिषद, उनसे प्राप्त हुई नॉलेज या फिर जनना।
जो उत्तर मीमांसा स्कूल ऑफ फिलोसफी है या वेदांता स्कूल ऑफ फिलोसफी है, उन्होंने कहा कि जो पूर्व मीमांसा का थॉट प्रोसेस है कि हमें सेक्रीफाइस करनी चाहिए वेदा के हिसाब से, उससे ऑटोमेटिकली अल्टीमेट नॉलेज आपको मिल जाएगी। शायद हो सकता है कि सेक्रीफाइस के जो रिजल्ट्स हों वो परमानेंट ना हो, लेकिन अगर आपको परमानेंट नॉलेज चाहिए तो आपको ब्रह्म, इटर्नल, अनचेंजिंग वैदांतिक स्कूल्स की तरह फोकस आपको करना होगा ब्रह्म के बारे में नॉलेज गेन करने के लिए। मतलब सेक्रीफाइसेस थोड़े कम इंपॉर्टेंट होंगे, ब्रह्म के बारे में नॉलेज गेन करना उपनिषद के थ्रू वो अल्टीमेट एम आपका होना चाहिए। जो वेदांतिक कॉस्मोलॉजी है, जो हमारा शुरुआती संख्या सिस्टम रहा, जो वेदांतिक कॉस्मोलॉजी है लार्जली जो शुरुआती संख्या सिस्टम रहा उसमें फाइनली इनकॉर्पोरेट किया गया। इसके अलावा जो वेदांता स्कूल है या उत्तर मीमांसा है, उसके जो सबसे इंफ्लुएंशियल वेरिएंट्स में से आप बात करें, जो शंकर वेदांता है इस स्कूल के फाउंडर, उन्होंने कहा कि ब्रह्म के सामने बाकी सब कुछ इल्यूजनरी आपको लगने लगेगा। इसके अलावा जो बाकी फिलोसॉफिकल सिस्टम्स रहे, चाहे वो वेदांता हो चाहे मीमांसा हो, सबका एक ही अल्टीमेट एम रहा, लिबरेशन। किस तरीके से आप मोक्ष को प्राप्त करें, संसार से आपको लिबरेशन मिल जाए, मुक्ति मिल जाए, जीवन और पुनर्जन्म के इस पूरे साइकिल से आपको छुटकारा मिल जाए। ये रहा दोस्तों हमारा पहला डिस्कशन, जो कि रहा हमारा पूर्व मीमांसा, उत्तर मीमांसा या मीमांसा और Vedanta school of Astik school of ancient Indian philosophical thought process. अब जो अगला आस्तिक स्कूल ऑफ थॉट प्रोसेस है वो रहा वैशेषिका। उलुका कनाडा का जो वैशेषिका सूत्रा है, इसको लिखा गया सेकंड सेंचुरी बीसी से लेके फर्स्ट सेंचुरी सीई के बीच में। और मीमांसा स्कूल ऑफ थॉट प्रोसेस की तरह, Vedanta school of thought process की तरह, जो Vaisheshika school of Astik school of ancient Indian philosophy है, वो भी वेदास से ही अपनी इंस्पिरेशन ड्रॉ करते हैं। वेदास की अथॉरिटी को अल्टीमेट मानते हैं और कहते हैं कि धर्मा हाईएस्ट गुड है लोगों का भला करने के लिए। उन्होंने यह भी कहा कि जो वैशेषिका सूत्रा है, ये रियलिटी जो है, सच्चाई जो है, वास्तविकता जो है, इसको कई तरीके से देखने में हमारी मदद करता है। प्लूरलिस्टिक रियलिज्म, वैशेषिका किस वर्ड से ड्रॉ किए जाते हैं? विशेषा, इसका मतलब है पर्टिकुलरिटी। और इस स्कूल का एम है कि किस तरीके से जो चीजें हैं, जो आपको दिखाई देता है, समझ में आता है, उसको आप कई सारे एंगल से एनालाइज कर सकते हैं, व्यू कर सकते हैं, क्वेश्चन कर सकते हैं। और ये जो स्कूल है वैशेषिका, ये सात फंडामेंटल कैटेगरीज में सभी चीजों को सात पदार्थों में सभी चीजों को डिवाइड करते हैं और वो सात चीजें हैं substance, quality, action, universality, particularity, a relation of inherence and absence और निगेशन। और ये कैटेगरी ऑफ सब्सटेंस हैं, इनको अब आप नौ तरह के एटम्स में डिवाइड कर सकते हैं। Earth, water, fire, air, ether, space, time, self and mind. इन नौ एटम्स में से पहले जो चार एटम हैं ये मटीरियल हैं, earth, water, fire and air. उसके बाद जो पांच एटम्स हैं, ether, space, time, self, mind, जिनको आप फील नहीं कर सकते, देख नहीं सकते, ये इमटीरियल हैं। कोई भी इंडिविजुअल हो उसमें एक माइंड एटम होगा जिसके साथ एक सेल्फ एटम अटैच होगा। और ये जो सारे एटम्स हैं, चाहे मटीरियल हो इमटीरियल हो, यही मिलके सारी चीजों को बनाते हैं। ये इटर्नल हैं, इनडिस्ट्रक्टिबल हैं, इनको आप तोड़ नहीं पाएंगे। ये एटम्स अलग-अलग कॉम्बिनेशंस में कंबाइन होते हैं और अलग-अलग चीजों की फॉर्मेशन बेसिकली करते हैं। जो वैशेषिका एक्सप्लेनेशन है रियलिटी का, वो आइडेंटिफाई करती हैं कि 17 से 24 तरह की क्वालिटीज होंगी, 5 तरह के एक्शंस होंगे जिनको आप इन सब्सटेंसेस के साथ अटैच कर सकते हैं। क्वालिटीज और सब्सटेंसेस इनसेपरेबल हैं, अलग-अलग नहीं कर सकते। जैसे रेड रोज मतलब कि लाल गुलाब, रोज है तो उसमें रेडनेस रहेगी, अगर रेडनेस है तो गुलाब की वो एक इनसेपरेबल क्वालिटी है। मतलब दोनों क्वालिटीज, क्वालिटी और सब्सटेंस, इनको आप एक साथ देखेंगे, अलग-अलग इनको तोड़ पाना संभव नहीं है। Vaisheshika school of ancient Indian philosophy के साथ क्लोजली एसोसिएटेड जो दूसरी हमारी एंशिएंट इंडियन फिलोसफी का आस्तिक स्कूल रहा, वो रहा न्याय। और न्याय स्कूल प्राइमरीली कंसर्न्ड है लॉजिक से, और लॉजिक के साथ-साथ एपिस्टेमोलॉजी। इसका मतलब कि आप नेचर या बेसिस ऑफ नॉलेज के बारे में किस तरीके से क्वेश्चन करेंगे, क्या थ्योरी रहेगी, इसके ऊपर भी आप फोकस करेंगे। जो न्याय स्कूल है of Astik ancient Indian philosophical school, ये अपने ओरिजिन्स को एस्क्राइब करते हैं अक्षपदा गौतमा, और वो लगता है कि रफली थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास रहा करते होंगे। न्याय सूत्रा ये भी कहते हैं कि शायद थर्ड सेंचुरी के बजाय मोर लाइकली वो फर्स्ट सेंचुरी सी के आसपास होंगे।
Nyaya school of Astik ancient Indian philosophical school, Vaisheshika जो स्कूल है उसके बहुत सारे आइडियाज को लेते हैं, उसमें कुछ और चीजों को जोड़ने की कोशिश करते हैं। जैसे न्याय स्कूल जो वैशेषिका स्कूल की प्लूरलिस्टिक एक्सप्लेनेशन है रियलिटी का, कि सच्चाई को आप कई तरीके से देख सकते हैं। मुझे सच्चाई हो सकता है कुछ और लगे। मान लीजिए एक चोर ने या एक किसी नॉर्मल व्यक्ति ने किसी मेडिकल शॉप में जाके चोरी की, दुकान बंद थी, उसको तोड़ा, कोई मेडिसिन चुराई, तो हो सकता है पुलिस को लगे कि चोरी है, शॉप ओनर को लगे कि चोरी है, लेकिन उस व्यक्ति को हो सकता है कि उस दवाई की जरूरत हो, उसके पास शायद पैसे ना हो या टाइम ऐसा हो गया, दुकान बंद हो गई हो, घर पे किसी को ऐसी दिक्कत हो कि वो मेडिसिन अर्जेंटली चाहिए। मतलब बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके इसके हो सकते हैं देखने के। तो जो प्लूरलिस्टिक एक्सप्लेनेशन है वैशेषिका स्कूल की, उसमें क्या रीजनिंग का तरीका होना चाहिए, कैसे आप स्टैब्लिश करेंगे कि वो करेक्ट है या नहीं है, ये सारी मेथोडोलॉजी स्टैब्लिश करती है Nyaya school. Nyaya school of ancient Indian philosophy ये भी क्लेम करते हैं कि जो ट्रू नॉलेज है जिसको आप वैशेषिका स्कूल के थ्रू गेन करते हैं, प्राप्त करते हैं, अल्टीमेटली आपको लिबरेशन या मोक्ष प्राप्त करने में मदद कर सकते हैं। न्याय सिस्टम के हिसाब से किसी भी चीज को आप तभी क्वेश्चन करेंगे, चैलेंज करेंगे जब उसके बारे में कोई डाउट हो। अगर कोई चीज के बारे में आपको कोई डाउट ही नहीं है तो बेवजह उसको चैलेंज आप नहीं करेंगे। इसके अलावा आप किसी भी चीज को तभी चैलेंज करेंगे जब उसके बारे में एक डेफिनेट कंक्लूजन की कोई पॉसिबिलिटी हो। इसके अलावा इस पूरी एक्सरसाइज का कोई फायदा नहीं है अगर ये आपको मोक्ष प्राप्त करने में मदद ना करे। मतलब क्वेश्चनिंग आप तभी करेंगे जब आपको इस पूरी एक्सरसाइज से मोक्ष प्राप्त करने में या साइकिल ऑफ रीबर्थ से मुक्ति पाने में मदद मिले। इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा कि अगर किसी भी चीज को आप क्वेश्चन करते हैं, लॉजिक या रीजनिंग के थ्रू टेस्ट करते हैं, तो एक क्रेडिबल ऑब्जर्वेबल डेटा सेट होना चाहिए जिसको आप इन्वेस्टिगेशन के लिए यूज कर पाए। इसके अलावा न्याय स्कूल ने यह भी कहा कि अगर कोई आर्ग्यूमेंट है, कोई इन्वेस्टिगेशन है, कोई रीजनिंग है, कोई लॉजिक है, इसमें पांच स्टेजेस होंगी। सबसे पहले कि आपको क्या थीसिस प्रूव करनी है उसका स्टेटमेंट होना चाहिए। दूसरा, उस थीसिस को आप किस तरीके से चैलेंज करना चाहते हैं उसका एक स्टेटमेंट होना चाहिए। इसके अलावा किस तरह के रूल्स आप अप्लाई करेंगे इस थीसिस को सपोर्ट करने के लिए, क्रिटिसाइज करने के लिए, क्वेश्चन करने के लिए, वो रूल्स आपको प्रिस्क्राइब करने पड़ेंगे। इसके अलावा इन रूल्स को थीसिस के साथ आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। एंड फाइनली आपको जो थीसिस है जिसको प्रूव करना है, प्रूव कर चुके हैं, प्रूव करना चाहते हैं, उसको प्रॉपरली आपको स्टेटमेंट रीस्टेट करना पड़ेगा। इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा कि ये जो पांच स्टेजेस हैं न्याय मेथड ऑफ आर्ग्यूमेंट के, इनको अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई पहाड़ है, वहां आपको आग जलती हुई दिखाई देती है। अब कैसे आप ये प्रूव करेंगे कि पहाड़ पे वास्तविकता में आग लगी हुई है? सबसे पहले आप क्या कोशिश करेंगे, एक स्टेटमेंट ऑफ थीसिस को आप सबसे पहले लेआउट करेंगे कि मैं प्रूव करने की कोशिश कर रहा हूं कि पहाड़ पे आग लगी हुई है। अब मैं कहूंगा कि यह प्रूव करने के लिए क्या मेरे पास एग्जैक्टली रीजन है इस थीसिस को प्रूव करने के डायरेक्शन में। तो वो रीजन हो सकता है कि मुझे वहां पर धुआं उठता हुआ दिखाई देता है, मुझे पहाड़ के ऊपर स्मोक उठता हुआ दिखाई देता है। ये रही सेकंड स्टेज। थर्ड स्टेज है कि एक एग्जाम्पल के थ्रू, एक रूल के थ्रू मैं इस थीसिस को सपोर्ट करने की कोशिश करूंगा। और ये रूल क्या हो सकता है इस पर्टिकुलर केस में कि जहां आग लगती है वहां पर धुआं उठता ही है, या जहां पर धुआं है इसका मतलब आग लगी ही होगी। ये रहा मेरा तीसरा स्टेज। अब चौथा स्टेज है कि इस रूल को कि जहां आग होगी धुआं होगा, जहां धुआं है वहां आग होगी, इसको अब मैं अपनी थीसिस के साथ एसोसिएट करूंगा। मेरी थीसिस क्या रही, मुझे प्रूव क्या करना है कि पहाड़ के ऊपर आग लगी हुई है। तो मैं जहां कहूंगा क्योंकि पहाड़ के ऊपर मुझे स्मोक दिखाई देता है, धुआं दिखाई देता है, इसका मतलब वहां पर आग लगी होगी। एंड अल्टीमेटली पांचवा स्टेज है कि हेंस प्रूव्ड कि अगर मुझे धुआं दिखाई दिया, धुआं वहीं होगा जहां आग होगी, या आग वहीं होगी जहां धुआं होगा। पहाड़ के ऊपर मुझे धुआं दिखाई दे रहा है, इसका मतलब वहां पे आग लगी ही होगी। इस तरीके से आप लॉजिकली चीजों को पांच स्टेज में चैलेंज कर सकते हैं। और न्याय स्कूल ने लॉजिक के साथ-साथ परसेप्शन को, रीजनिंग को, इन्फरेंस को भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस उस वक्त दी दोस्तों। तो ये रहा हमारा second discussion Nyaya and Vaisheshika schools of ancient Indian philosophical system के बारे में। अब जो लास्ट के हमारे दो स्कूल्स बच जाते हैं, Astik school of thought process, वो है संख्या। संख्या कारिका को आप स्क्राइब कर सकते हैं ईश्वर कृष्णा को, जो कि मिड फोर्थ या मिड फिफ्थ सेंचुरी बीसी को शायद बिलोंग करते होंगे। संख्या सच मायने में बहुत पुरानी फिलोसॉफिकल सिस्टम रहा है और उपनिषद के दौरान ही या उसी समय से संख्या स्कूल के ओरिजिन को शायद ट्रेस बैक किया जा सकता है। और संख्या स्कूल के फाउंडर कौन होंगे? The legendary Kapila. वो फाउंडर रहे जिन्होंने ओरिजिनेट किया ये जो संख्या स्कूल रही Astik ancient Indian philosophical school की। संख्या में हमें डिटेल्ड ऑन्टोलॉजी, मतलब किस तरीके से क्या क्वेश्चन करना है, एपिस्टेमोलॉजी, इनके बारे में बहुत सारी डिटेल्स देखने को मिलती हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया वही है जो हमारे आसपास एग्जिस्ट करती है, और उन्होंने कहा कि जो फंडामेंटल कैटेगरीज हैं संख्या थॉट में वो दो हैं। पहली पुरुष, पुरुष का मतलब स्पिरिचुअल प्रिंसिपल, और दूसरा प्रकृति, प्रकृति का मतलब मैटर या नेचर। और उन्होंने कहा कि बहुत सारे पुरुष होंगे, बहुत सारे स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स होंगे, वो सभी इटर्नल होंगे, हमेशा के लिए होंगे, अनचेंजिंग होंगे, कभी नहीं बदलेंगे, पैसिव होंगे, कॉन्शियस विटनेसेस होंगे। वहीं प्रकृति इटर्नल तो होंगी, अनचेंजिंग भी होंगी, लेकिन एक्टिव होंगी, अनकॉन्शियस होंगी। तीन तरह के गुण या क्वालिटीज होंगी। सत्वा, सत्वा का मतलब गुडनेस, अच्छाई। राजस, राजस का मतलब एनर्जी या पैशन। तमस, तमस का मतलब है डार्कनेस या इनर्शिया। ये जो रिलेशन है पुरुष एंड प्रकृति का, इसको डिस्क्राइब किया गया है सिमिलर फैशन में, जैसे कि अगर कोई डांसर है उसको कोई पैसिव ऑब्जर्वर चुपचाप डांस करते हुए देख रहे हैं, तो इसमें पैसिव ऑब्जर्वर कौन होंगे? पैसिव ऑब्जर्वर होंगे इसमें पुरुषा, इसका मतलब स्पिरिचुअल बीइंग्स, स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स। और इसमें एक्टिव पार्ट कौन सा होगा? एक्टिव होंगी प्रकृति। लिबरेशन सिर्फ इसी बात को लेके फाइनली कोई भी अटेन अचीव कर सकता है एज पर समख्या स्कूल, कि अगर आपको इस बात की समझ डेवलप हो गई कि पुरुषा और प्रकृति दोनों में फर्क क्या है, जिस दिन ये रियलाइजेशन आपको मिल गया आप मोक्ष की तरफ बढ़ जाएंगे। इसके अलावा जो संख्या सिस्टम है ये और सारी कैटेगरीज जैसे बुद्धि मतलब विल या डिस्क्रिमिनेटिंग जो फैकल्टी है हमारी बॉडी हमारी समझ की, उसके बारे में। इसके अलावा अहंकार, अहंकार का मतलब ईगो, आईनेस या माइंड, इनके बारे में भी बात करते हैं। इसके अलावा जो संख्या स्कूल हैं ये कंसीडर करते हैं कि जो परसेप्शन है, रिलायबल टेस्टिमनी है, ये भी नॉलेज गेन करने के लिए वैलिड बेसिस हैं और उन्होंने किस तरीके से आप चीजों को जब देखेंगे, समझेंगे, क्वेश्चन करेंगे, परसीव करेंगे, रिलायबली तरीके से उसको आप टेस्टिफाई करेंगे, उससे क्या इन्फ्लुएंसेस आप ड्रॉ कर सकते हैं, ये भी आपके लिए नॉलेज के लिए, मोक्ष के लिए बहुत जरूरी है। और दोस्तों इसी डायरेक्शन में जो संख्या स्कूल से अटैच्ड हमारा last school of Astik ancient Indian philosophical school है, वो है योगा। योगा आजकल आप बहुत सुनते होंगे, पिछले कई सालों में, डिकेड्स में इंडिया ने बहुत नाम कमाया है योगा को लेके। जो हमारा ancient yoga school of Astik philosophical school रहा, वो थॉट और प्रैक्टिस दो चीजों को मिलाने वाला हमारा फिलोसॉफिकल स्कूल रहा। जो ऑथर हैं योगा सूत्रा के, उनको आज तक हम शायद नहीं जान पाए, लेकिन जो बुक लिखी गई, टेक्स्ट लिखी गई, वो किसने लिखी होगी? पतंजलि ने। जो योगा सूत्रास हैं, ये योगिक प्रैक्टिस किस तरीके से आप करेंगे उसकी मैनुअल इसको कहा जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि योगा के आठ स्टेजेस हैं, जिसमें से पांच आपकी बॉडी को ट्रेन करने के लिए हैं, बाकी जो तीन हैं वो सेल्फ सिद्धि प्राप्त करने के लिए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि जो योगा सूत्र हैं ये हमको इस बात के बारे में बताते हैं कि अल्टीमेट जो ऑब्जेक्टिव है पूरी एक्सरसाइज का, वो यही है कि किस तरीके से आप चित्त वृत्ति निरोधा, मतलब आप अपनी एक्टिविटीज और माइंड के ऊपर टोटल कंट्रोल प्राप्त आप कर लेंगे, कैसे आप मिसकॉन्सेप्शन को हटा देंगे, किस तरीके से नए कॉन्सेप्ट्स आप इवॉल्व करवाएंगे, किस तरीके से मेमोरी, माइंड, स्लीप सबके आपका पूरा कंट्रोल हो जाएगा, किस तरीके से आप अपने माइंड पे फोकस करके अल्टीमेटली कंट्रोल और ट्रैंक्विलिटी आप अटेन कर पाएंगे। यही अल्टीमेट है yoga school of Astik ancient Indian philosophical thought process. और योगा स्कूल में यह भी कहा गया कि आप सांख्य स्कूल की तरह जिस दिन पुरुष और प्रकृति के बीच में डिस्टिंक्शन समझ पाएंगे, नॉलेज गेन कर पाएंगे, हायर सेल्फ तक पहुंच पाएंगे, वही रास्ता आपके लिए मोक्ष को प्राप्ति की तरफ ले जाएगा। तो दोस्तों, ये हमारे छह जो स्कूल रहे, Astik school of ancient Indian philosophical system, उसके बारे में एक ब्रीफ डिस्कशन, किस तरीके से इन छह स्कूल्स को आप दो दो के पेयर में तोड़ सकते हैं। एक स्कूल एक थॉट प्रोसेस शुरू करता है, दूसरा उसको कॉम्प्लीमेंट करता है, बढ़ाता है, फिर दो स्कूल्स, फिर दो स्कूल्स। उसके अलावा जो नास्तिक स्कूल ऑफ थॉट प्रोसेस रहे, जिन्होंने वेदा की अथॉरिटी को शायद नहीं माना, वो रहे Jainism, Buddhism and Charvaka school of thought process. जो हिस्ट्री रही, चाहे वो आस्तिक स्कूल ऑफ थॉट प्रोसेस हो, फिलोसॉफिकल स्कूल्स हो या नास्तिक स्कूल ऑफ फिलोसॉफी हो, इन सभी ने टाइम के साथ साथ, खासतौर से ये जो पीरियड रहा 500 साल का, 200 बीसी से लेके 300 सीई तक का, अब इज्म के फ्रेमवर्क को इवॉल्व करना शुरू कर दिया। जो पुराने ट्रेडिशंस हमारे रहे कई सेंचुरीज के, उनको तो हमने कंटिन्यू किया ही किया, लेकिन कई सारे नए डेवलपमेंट भी अब इस पीरियड में हमको देखने को मिले। जैसे एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट कि अब चाहे बुद्धिज्म हो चाहे जैनिज्म हो, उसमें नई डिवोशनल प्रैक्टिसेस इमर्ज होती हुई देखी गई इस 500 साल के पीरियड में। एंड बुद्धिज्म और जैनिज्म के साथ में यही वो 500 साल का पीरियड रहा जहां हमें शुरुआती दौर के हिंदुइज्म की शुरुआत भी देखने को मिलती है। चाहे वो बुद्धिज्म हो, जैनिज्म हो, अर्ली हिंदुइज्म हो, नए नए तरह के, नए नए तरीके, नए नए फॉर्म्स पूजा करने के, वर्शिप करने के, नए नए डाइटीज, देवी देवता, नई नई मैथोलॉजीज इस पीरियड में इवॉल्व होती हुई देखी जाती हैं। टीचर्स हों, सेंट्स हों, गॉड्स हों, गॉडेसेस हों, वर्शिप करने के तरीके हों, वनरेशन के तरीके हों, इमेजेस के तरीके हों, वो अब हमें रिलीजियस श्राइन्स में स्टैब्लिश होते हुए देखी जाने लगी। एक श्राइन एक तरीके से एक डीमार्केटेड सेक्रेड स्पेस है जिसको आप किसी भी तरीके से कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। किसी के लिए हो सकता है एक पेड़ श्राइन हो, किसी के लिए एक मंदिर श्राइन हो सकता है, किसी के लिए मस्जिद श्राइन हो सकता है, किसी के लिए चर्च श्राइन हो सकता है, गुरुद्वारा श्राइन हो सकता है। किसी के लिए सिंपल एक बाउंड्री के अंदर अगर आप किसी डाइटी को, देवी देवता को मानते हो, वो श्राइन हो सकता है। अर्लियर टाइम्स में जनरली स्टोन्स के बनाए जाते थे श्राइन्स, और इस पीरियड में ये ज्यादा परमानेंट तरीके से बनाए जाने लगे पुराने टाइम के मुकाबले। और श्राइन सिर्फ एक रिलीजियस स्पेस ही नहीं है, ये एक सोशल स्पेस भी है, क्योंकि इस पीरियड में अब कम्युनिटी वर्शिप कि पूरा समाज आके उस जगह पे पूजा पाठ करे, वनरेशन करे, ये देखा जाने लगा। अब लोग अगर एक जगह आएंगे, एक दूसरे से इंटरैक्ट भी करेंगे। इसका मतलब कम्युनिटी वर्शिप, वनरेशन और सोशल इंटरेक्शन का सेंटर्स भी श्राइन्स इस पीरियड के दौरान बनते हुए देखे गए। इसके अलावा श्राइन्स कौन बनाएगा, कौन उनको दान दक्षिणा देगा, कौन उनका रखरखाव करेगा, कौन उनको पेट्रोनेज देगा, इसके बारे में भी अलग-अलग सोशल बैकग्राउंड से, इकोनॉमिक बैकग्राउंड से, पॉलिटिकल बैकग्राउंड से लोग उनको सपोर्ट करते हुए इस पीरियड में देखे गए। उसके कई कारण हो सकते हैं। हो सकता है सोशल वैलिडेशन उसका एक रीजन हो, हो सकता है political, social, economic status establish करना इसका रीजन हो। अच्छा, ये जो हिस्ट्री है, इतिहास है रिलीजन्स का, इसको लेके कुछ चीजों को हमें ध्यान भी रखना होगा कि जब भी आप रिलीजियस टेक्स्ट पढ़ेंगे, हो सकता है कि उस वक्त के जो रिलीजियस टेक्स्ट हो या आज के भी रिलीजियस टेक्स्ट हो, ये हो सकता है पूरी सोसाइटी को प्रॉपरली रिफ्लेक्ट ना करते हो। ये हो सकता है कि जो एलीट क्लास हो उनकी क्या प्रैक्टिसेस रही, सिर्फ उसी को ज्यादा अच्छे से रिफ्लेक्ट करता हो। पॉपुलर प्रैक्टिस क्या रही, कॉमन मासेस की प्रैक्टिसेस क्या रही, उसको शायद उतना डिटेल में आपको ना समझा पाए, ना डिस्क्राइब कर पाए। हो सकता है ये जो रिलीजियस टेक्स्ट रहे हों, इनकी जो ऑथरशिप हो, ये हो सकता है एलीट हो, मतलब राजा ने जिनको कहा या इन्फ्लुएंशियल लोग जो हैं उन्होंने इनको लिखवाया हो। इनका नेचर भी नॉर्मेटिव हो सकता है। साथ ही साथ एग्जैक्ट डेटिंग भी इनकी बड़ी मुश्किल है कि एग्जैक्टली कब इनको लिखा गया। तो बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं, इनसे जो इंफॉर्मेशन मिलती है इसके बारे में आपको इस चीज का भी ध्यान रखना होगा। इसके अलावा बहुत सारे बिलीव्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं जो हमें इन रिलीजियस टेक्स्ट में मिलते हैं। ऐसा लगता है कि इन रिलीजियस टेक्स्ट के लिखे जाने के टाइम पे ही उन प्रैक्टिसेस की शुरुआत हुई हो, लेकिन वास्तविकता ये हो सकता है कि ये प्रैक्टिसेस बहुत पहले से चली आ रही हों। इसके अलावा ये भी होता है कि जिस पीरियड में जो भी डोमिनेंट रिलीजियस ट्रेडिशंस रहे, उन्होंने जो उससे कम डोमिनेंट ट्रेडिशंस रहे उनको शायद मार्जिनलाइज करने की कोशिश की हो, उनके आइडियाज को ज्यादा तवज्जो नहीं दी हो, उनके आइडियाज को डिस्टॉर्ट करने की कोशिश की हो, उनके लिए नेगेटिव पिक्चर पेंट करने की कोशिश की हो। जैसे आजीविका जो सेक्ट है, इसके बारे में चाहे बुद्धिस्ट टेक्स्ट हो, जैनिज्म के टेक्स्ट हो, सभी में काफी क्रिटिसिज्म देखने को मिलता है। लेकिन यह भी सच है कि इस 500 साल के पीरियड में भी आजीविका सेक्ट फ्लरिश करता ही रहा पूरे सब कॉन्टिनेंट में फॉर मेनी सेंचुरीज। इसका मतलब लोगों को कुछ ना कुछ तो उसमें पसंद आया ही होगा। इसके अलावा जो रिलीजियस टेक्स्ट हैं, हमेशा हमें रीजनल या जो लोकल वेरिएशंस हैं प्रैक्टिसेस में, उसके बारे में भी शायद ना बताएं। अगर आप एक डिस्ट्रिक्ट में चले जाएं, एक स्टेट में चले जाएं, तो हो सकता है सेम रिलीजन हो, लेकिन प्रैक्टिसेस हो सकता है जैसे यूपी में पश्चिमांचल में अलग हो, मध्यांचल में अलग हो, पूर्वांचल में अलग हो, राजस्थान में अलग हो, मथुरा में अलग हो, दिल्ली में अलग हो, पंजाब में अलग हो। तो ये जो वेरिएशंस रहे इनके बारे में भी उतनी चीजें या उस लेवल की डिटेल हमको देखने को नहीं मिलती। तो इस वजह से आप रिलीजियस टेक्स्ट को तो पढ़िए ही पढ़िए, उसके साथ as a student of history आपको आर्कियोलॉजिकल डेटा, इंस्क्रिप्शंस और कॉइन्स को भी इंफॉर्मेशन के लिए एक साथ सिनर्जाइज करते हुए bigger picture, holistic picture paint करनी आपको होगी। इसके अलावा अलग-अलग रिलीजन्स, अलग-अलग सेक्ट्स जो हैं, उनमें आपस में क्या इंटरेक्शंस रहे हों, किस तरीके से उनकी हिस्ट्री ओवरलैपिंग हो, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना ही होगा। क्योंकि दोस्तों यह भी सच है कि अगर आप स्टडीज करें इंडिया में जो पिलग्रिमेज की साइट्स हैं, जहां पे लोग जाते हैं, धार्मिक अपने कर्मकांड करते हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं कि बहुत सारी अलग-अलग रिलीजियस कम्युनिटीज, अलग-अलग रिलीजन के लोग सेम ही जगह वर्शिप करते हुए देखे गए हैं। इसका मतलब इंटरकनेक्शंस भी हैं अलग-अलग रिलीजन्स के, उनमें आपस में इंटरैक्शंस भी हैं। तो आप आर्कियोलॉजिकल एविडेंस देखेंगे तब आपको ये इंटरकनेक्शंस और आपको ये इंटरैक्शंस दिखाई देंगे, वरना अगर आप उस पर्टिकुलर रिलीजन की कोई टेक्स्ट पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि बाकी रिलीजन के साथ तो इंटरेक्शंस बहुत ज्यादा है ही नहीं, क्योंकि हमेशा जो भी डोमिनेंट ट्रेडिशन होगा, डोमिनेंट रिलीजन होगा, जिस भी रिलीजन की वो टेक्स्ट होगी, दूसरे रिलीजन को हो सकता है वो शायद उतनी तवज्जो ना दें, उनके बारे में नेगेटिव ज्यादा लिखें। लेकिन जब आर्कियोलॉजिकल डेटा देखेंगे, जैसे बनारस में आपको सारनाथ भी देखने को मिलते हैं, आपको वहां बाबा भोलेनाथ के बारे में भी इतनी एंशिएंट माइथोलॉजी देखने को मिलती है, एक ही जगह और अलग-अलग ट्रेडिशंस फ्लरिश करते हुए देखे गए हैं। जो स्कल्पचर मोटिव्स हैं ये भी हमें एंशिएंट रिलीजियस एस्टैब्लिशमेंट के इस वक्त इवॉल्व होते हुए दिखाई देते हैं। कई सारे ऑस्पिशियस सिंबल्स जिनको पवित्र शुभ माना जाता है, उनका एक शेयर्ड पूल डेवलप होते हुए देखा गया है, जिसको बुद्धिज्म हो, चाहे जैनिज्म हो, चाहे हिंदुइज्म हो, इन सभी में यूज किया जाता हुआ देखा गया है। जो श्राइन्स रहे, उनका आर्किटेक्चरल स्टाइल्स रहा, यह भी ऐसा लगता है कि अलग-अलग रिलीजन हो चाहे, लेकिन सिमिलर टाइप के कई सारे एलिमेंट्स उन सभी में देखे गए हैं। जैसे कटरा में जहां पे हमको बुद्धिस्ट विहारा देखने को मिलता है। इसके अलावा जमालपुर का जो माउंट है वहां भी बुद्धिस्ट एस्टैब्लिशमेंट देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो दधिकरना है वहां पर नागा डाइटी का श्राइन देखने को मिलता है। इसके अलावा जो कंकाली टीला है वहां पर हमें जैना एस्टैब्लिशमेंट देखने को मिलते हैं। सिमिलरली अगर आप साउथ इंडिया में चले जाएं तो आंध्रा के गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में नागार्जुन कोंडा में, जो अब एक्चुअली नागार्जुन सागर डैम के बन जाने से अब वाटर में सबमर्ज हो गए हैं, वहां पे हमें एक ही जगह पे 30 से ज्यादा एंशिएंट बुद्धिस्ट एस्टैब्लिशमेंट मिलते हैं, 19 से ज्यादा हिंदू टेम्पल्स मिलते हैं, कई सारे हमें मिडिवल जैना श्राइन्स भी मिलते हैं। टेक्स्ट पढ़ेंगे तो आपको लगेगा बुद्धिज्म अलग जा रहा है, हिंदुज्म अलग जा रहा है, जैनिज्म अलग जा रहा है। आर्कियोलॉजिकल डेटा देखेंगे, कॉइन्स देखेंगे, लोगों के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे तो इंडियन सोसाइटी, भारत का समाज हमेशा शुरू से ही बहुत टॉलरेंट रहा है, बहुत सारे रिलीजन्स का अमालगमेशन रहा है, बहुत सारे इंटरेक्शंस हुए हैं, एक्सचेंजेस हुए हैं। सिमिलरली अगर आप राजस्थान में अर्ली हिंदुज्म को ट्रेस करना शुरू कर दें तो कई सारी जो साइट्स हैं जैसे बैराट, नगरी, रायर, नगर, सांबर, रंगमहल, यहां पे अलग-अलग जो बिलीफ सिस्टम्स हैं उनके कोएग्जिस्टेंस के बारे में, अलग-अलग रिलीजन के एक साथ होने के बारे में, शेयर्ड कॉमन सिंबल्स होने के बारे में, आइडियाज के एक्सचेंज होने के बारे में, कई सारे आर्किटेक्चरल सिमिलैरिटीज होने के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें दोस्तों मिलती है। तो दोस्तों ये तो रहा हमारा आज का पहला टॉपिक कि कौन-कौन से हमारे आस्तिक school of ancient India philosophy रहे, कौन से हमारे नास्तिक school of ancient Indian philosophy रहे। आज का हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो हमारे पहले टॉपिक को थोड़ा आगे ले जाएगा। अब हम बात करेंगे पूजा या वर्शिप जो उस वक्त हुआ करती थी यक्षगणों की, यक्षाज एंड यक्षीज की, नागाज एंड नागीज की, जो आज भी कई सारे एरियाज में मॉडर्न डे सोसाइटी में भी आपको देखने को मिलते हैं। आनंद के कुमार स्वामी आर्ग्यू करते हैं कि जो डिवोशनल भक्ति एलिमेंट्स हैं इंडियन रिलीजन्स के, इनका जो मेन फाउंडेशन स्टोन आप कह सकते हैं वो एंशिएंट इंडियन टाइम से रहा। ये जो पूजा पाठ होती थी, वर्शिप होती थी यक्षास की, यक्षीज की, नागास की, नागीज की और गॉडेसेस की, उसमें उन्होंने ये भी आर्ग्यू किया कि जो वर्शिप है यक्षास और यक्षीज की, इसका मतलब है कि टेम्पल्स, पूजा, डिवोशनल वर्शिप, ऑफरिंग और कल्ट के जो सिस्टम धीरे-धीरे अलग-अलग रिलीजन्स में डेवलप होने लगे, उनकी अगर आप सच में फाउंडेशन या रूट ढूंढने जाएं तो ये आपको यक्षास और यक्षीज की जो एंशिएंट इंडियन टाइम्स में पूजा पाठ शुरुआती दौर में होती थी वहीं पे आपको मिलेगी। यक्षास वो डीटीज हुआ करते थे जिनको आप कई सारी चीजों के साथ कनेक्ट करके देख सकते हैं, जैसे वाटर के साथ, फर्टिलिटी के साथ, ट्रीज के साथ, फॉरेस्ट के साथ और विल्डरनेस के साथ।
जो एविडेंस हैं, चाहे वो लिटरेरी एविडेंस हो या स्कल्पचरल हो, ग्राफिकली हमें बताते हैं कि किस तरीके से जो यक्षास हुआ करते थे वो एक बहुत पावरफुल डीटी से निकलकर मेटामॉर्फोसिस होके फाइनली अपने एग्जिस्टेंस में आते थे। उसके बाद उनकी अलग-अलग चीज के लिए पूजा पाठ वनरेशन शुरू हो जाती थी और जो यक्षास थे इनको फर्टिलिटी के साथ-साथ वेल्थ के साथ भी एसोसिएट किया जाता है। यक्षास की जो फीमेल काउंटर पार्ट है वो है यक्षिनीज, और इनकी अगर आप बिगिनिंग्स देखें तो इनको शुरुआती तौर पे फर्टिलिटी के साथ कनेक्ट करके देखा गया। कई सारी जो शलभंजिकाज हैं, शलभंजिकाज होती हैं एक जेनेरिक टर्म है जो कि विमेन एक ट्री के ब्रांच को लेके सेंसुअस पोजीशन में अगर खड़ी हैं उसको रिप्रेजेंट करती हुई दिखाई देती हैं, और ये कई सारे जो डिफरेंट डिफरेंट रिलीजियस एस्टैब्लिशमेंट्स हैं उसमें देखने को मिलती हैं। और ये पूरे सब कॉन्टिनेंट के जो अलग-अलग रिलीजियस एस्टैब्लिशमेंट्स हैं उसमें देखने को मिलती हैं। और कई सारी शलभंजिकाज, शलभंजिकाज एक जेनेरिक टर्म है जो डिनोट करने के लिए यूज की जाती हैं कि एक विमेन जो एक ट्री की ब्रांच को ग्रेस्प करके एक सेंसुअल पोजीशन में अगर खड़ी हैं उसको रिप्रेजेंट करने के लिए। सही मायने में ये यक्षीज ही हुआ करती थी जो पूरे सब कॉन्टिनेंट में शलभंजिकाज में हमको मेंशन होते हुए दिखाई देती हैं। और यक्ष हो या यक्षीज हो, ये हमें ब्राह्मणिकल हो चाहे बुद्धिस्ट हो, जैना टेक्स्ट हो, इन सभी में मेंशन होते हुए दिखाई देती हैं। और इनको एक डेमनिक या फ्राइटनिंग क्रिएचर्स के तौर पे पोर्ट्रे किया गया है। उनकी जो वर्शिप है वो फाइनली जैसे जैसे डोमिनेंट रिलीजियस ट्रेडिशंस स्ट्रांग होते चले गए, यक्षीज और यक्षिनी की जो वर्शिप का एलिमेंट रहा उसमें उसको समाहित कर लिया गया, एब्जॉर्ब कर लिया गया। उसके बाद धीरे धीरे जो शुरुआती तौर पे बहुत पॉपुलर प्रैक्टिस रही यक्ष और यक्षीज की वर्शिप की, इसको अब मेन जो डोमिनेंट रिलीजन ट्रेडिशन रहे उसका एक पार्ट बना दिया गया। इसके बावजूद भी ये जो 500 साल का पीरियड रहा, 300 बीसी से लेकर 200 सीई तक का, बड़ा इंपॉर्टेंट इसको आप मानेंगे रिलीजियस लैंडस्केप के पॉइंट से। जो कल्ट्स हैं ये माइनर रूरल फोक कल्ट्स के तौर पे जो स्टार्ट हुए, ऐसा कहा जाता है कि शायद इस 500 साल के पीरियड के दौरान धीरे-धीरे डिमिनिश होते हुए दिखाई देंगे, लेकिन ये पूरी तरह सही नहीं है। इस 500 साल के पीरियड में भी चाहे मथुरा हो या बाकी बहुत सारे अर्बन वर्कशॉप्स हो, अर्बन सिटीज हो, उसमें हमें लार्ज इंपोजिंग इमेजेस दिखाई देती हैं यक्षास और यक्षीज की।
हमें कई सारे आइकोनोग्राफिक कन्वेंशंस मिलते हैं, साथ ही साथ श्राइन्स में यक्ष और यक्षीज की कम्युनिटी वर्शिप होती हुई हमें इस 500 साल के पीरियड में दिखाई देती हैं। जैसे मध्य प्रदेश के पवैया और बेसनगर में हमें यक्षा के बड़े-बड़े फिगर्स मिलते हैं जिनके हाथ में एक मनी बैग भी है। तो इसका मतलब यक्ष को कहीं ना कहीं वेल्थ के साथ, प्रॉस्पेरिटी के साथ उस वक्त कनेक्ट किया जाता होगा। इसके अलावा मथुरा के पास परखम में मणिभद्र यक्ष का जो कोलोजल बड़ा फिगर हमें देखने को मिलता है, वो शायद इंडिकेट करते हैं कि ये मर्चेंट्स के, ट्रैवलर्स के उस वक्त डीटी या भगवान रहा करते होंगे। इसका मतलब जो इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर्स इस वक्त के होंगे वहां पर यक्ष और यक्षीज की वर्शिप की जाती रही होगी। जो फीमेल डीटीज हैं जिनको फर्टिलिटी और चाइल्ड बर्थ के साथ एसोसिएट किया जाता है, आज की तारीख में भी इसका ओरिजिन भी आप उस वक्त की जो यक्षिणीज की वर्शिप थी, डीटीज थी, उनके साथ आप एसोसिएट कर सकते हैं। इसका मतलब आज की तारीख में हो सकता है आप इनको मां दुर्गा, मां भवानी के तौर पे मानते हो, हो सकता है शुरुआती दौर में ये रोल यक्षिणी द्वारा प्ले किया जाता हो। इसके अलावा यक्षीज के हमें बड़े-बड़े स्टोन इमेजेस भी इस पीरियड में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा घरों में, गांवों में, छोटे सेंटर्स में हमें छोटे स्टोन के और टेराकोटे की इमेजेस भी देखने को मिलती हैं। इसका मतलब लार्जर ट्रेडिशन का तो ये पार्ट रहे ही रहे, लेकिन जो डोमेस्टिक प्राइवेट कॉन्टेक्स्ट है उसमें भी यक्ष और यक्षिणी की जो वर्शिप रही, इसने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। दोस्तों, यक्ष और यक्षिणी के अलावा जो नागाज और नागीज हैं या नागिनीज हैं, इनकी वर्शिप भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हुए इस पूरे 500 साल के पीरियड में देखी गई। और ये उस वक्त ही नहीं, आज की तारीख में भी बहुत सारे ऐसी कम्युनिटीज या सोसाइटीज आपको मिलेंगी जहां पे ये पूजा पाठ या उनको मानना आज भी बहुत प्रेवलेंट है। जो नागाज हैं, नागीज हैं, इसको किसके साथ एसोसिएट किया जाता होगा? वाटर, पानी एंड फर्टिलिटी के साथ। जैसे कि यक्ष और यक्षिणी का शुरू में फोकस रहा एक एक्सक्लूसिव वर्शिप के तौर में, टाइम के साथ साथ लेकिन जो डोमिनेंट रिलीजन था उसने उसको ऑब्जर्व कर लिया। सिमिलरली नागाज और नागीज या नागिनीज की जो वर्शिप थी, ये छोटे छोटे ट्राइब्स हो सकते हैं, कम्युनिटीज हो सकती हैं, वहां पे की जाती रही हो, लेकिन धीरे धीरे टाइम के साथ जो डोमिनेंट रिलीजियस ट्रेडिशंस रहे उसमें इस कल्चर को, इस ट्रेडिशन को भी ऑब्जर्व कर लिया हो। हमको बड़े बड़े नागा फिगर्स मिलते हैं अर्ली सेंचुरी सीई में बहुत सारी जगहों पे। और जिस तरीके से यक्ष और यक्षिणीज की पूजा शुरुआती तौर में मेजर कल्ट के तौर पे देखी गई, और जैसे जैसे रिलीजन्स स्ट्रांग होते चले गए इनको ऑब्जर्व कर लिया गया मेजर रिलीजियस ट्रेडिशंस में, उसी तरीके से नागाज और नागीज या नागाज और नागिनीज की जो वर्शिप रही उनको भी अपनी प्राइमरी पोजीशन से हटाकर फाइनली उनको जो लार्जर रिलीजियस ट्रेडिशन रहे उसमें ऑब्जर्व होते हुए देखा गया है। तो दोस्तों, ये आज का हमारा दूसरा सब टॉपिक रहा कि किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट हमारी फिलोसॉफिकल स्कूल्स रही। उसके बाद किस तरीके से यक्ष यक्षिणी की पूजा पाठ शुरुआती दौर में देखी गई, किसके साथ उनको एसोसिएट किया गया, कैसे लार्जर ट्रेडिशंस का बाद में वो पार्ट बन गए। सिमिलर लाइंस पे नागाज और नागीज तो शुरुआत में बहुत प्रोमिनेंट रोल प्ले करते हुए देखे गए रिलीजियस स्फीयर में, फिलोसॉफिकल स्फीयर में, बाद में मेजर ट्रेडिशन का वो पार्ट बन गए। तीसरा आज का हमारा जो टॉपिक है वो है इस पीरियड के दौरान, मतलब इस 500 साल में 200 बीसी से लेकर 300 सीई में वैदिक रिचुअल्स की क्या पोजीशन रही होगी। तो अगर इस 500 साल के पीरियड को देखें तो कई सारे हमें इंडिकेशंस मिलते हैं कि वैदिक रिचुअल्स की जो इंपॉर्टेंस पहले से चली आ रही थी, इस पीरियड में वो और स्ट्रांग होती हुई देखी गई। कई सारे रूलर्स जैसे कि पुष्यमित्र शुंगा, इसके अलावा कई सारे सतवाहन रूलर्स, इसके अलावा कई सारे इक्ष्वाकु किंग्स, उन्होंने भी कई सारे वैदिक सेक्रीफाइसेस, सैक्रिफिशियल यज्ञ एटसेट्रा को परफॉर्म किया। और ये हमें टैक्स इंफॉर्मेशन मिलती है, कॉइन्स इंफॉर्मेशन मिलती है। इसके अलावा हमें एक योधिया कॉइन भी मिलता है। इसके अलावा जैसे कि एक योधिया कॉइन जो हमें मिलता है सांबर में, वो एक डिपिक्ट करते हैं एक बुल को, जो कि एक यूपा उसके सामने खड़े हैं बेसिकली सेक्रीफाइस के लिए। सिमिलरली जो हमें कॉपर कॉइन्स मिलते हैं अर्जुन व्यास, उसमें भी सिमिलर सीन्स हमको दिखाई देते हैं। इसके अलावा मथुरा में जो एक्सकेवेशंस हुए हैं, खुदाई हुई है, उसमें भी कई सारे पिट्स हमें मिले हैं जिसमें ऐश मतलब कि राख, animal bones, pottery, residential structures के अंदर हमको मिले हैं। इसके मतलब कहीं ना कहीं सेक्रीफाइसेस इस पीरियड में भी एक इंपॉर्टेंट वैदिक रिचुअल के तौर पे प्रोमिनेंट पोजीशन पे रहे होंगे। इसके अलावा हमें कई सारे संस्कृत इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं जो हमें इन वैदिक ट्रेडिशंस के सेक्रीफाइसेस के बारे में बताते हैं। इसके अलावा ये जो ग्रांड सेक्रीफाइसेस कैरी आउट किए जाते थे उसमें एक यजमान भी हुआ करते थे जिनके पास कंसिडरेबल रिसोर्सेज होते होंगे जो एक्चुअली इन सेक्रीफाइसेस को करवाते होंगे। इसका मतलब जो वैदिक सेक्रीफाइसेस हमारे बहुत पहले से चले आ रहे थे, कई सेंचुरी से चले आ रहे थे, उन्होंने इस पीरियड में भी अपने आप को कंटिन्यू किया। और ये सेक्रीफाइसेस या वैदिक रिचुअल्स हो सकता है आप पॉलिटिकल लेजिटिमाइजेशन के लिए करें, हो सकता है उनको पेट्रोनेज देने के लिए करें, हो सकता है आप अपने लोगों को अपने साथ जोड़ने के लिए करें। इसका मतलब यह कहना बिल्कुल सही होगा कि वैदिक रिचुअल्स की कंटिन्यूटी और ज्यादा, सेक्रीफाइसेस की कंटिन्यूटी और ज्यादा स्ट्रांग इस पूरे पीरियड में होती हुई देखी गई दोस्तों। अब आज का हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है कि यही वो पीरियड रहा जहां अर्ली हिंदुइज्म की शुरुआत होती हुई देखी गई। अब हम बात करेंगे पौराणिक हिंदुइज्म के बारे में या अर्ली हिंदुइज्म के बारे में।
जो इंग्लिश वर्ड है हिंदुइज्म, ये अगर आप सही मायने में देखें तो बहुत रीसेंट माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इसको पहली बार 1816 या 1817 में राजा राम मोहन रॉय ने पहली बार यूज किया। लेकिन जो वर्ड है हिंदू, ये कहीं ज्यादा पुराना है और शुरुआती दौर पे इसको किस लिए यूज किया जाता था? इसको यूज किया जाता था एंशिएंट पर्शियन इंस्क्रिप्शंस में ऐसे ज्योग्राफिकल एरिया को डिमार्केट करने के लिए जो सिंधु नदी या सिंधु रिवर के बियॉन्ड हैं, उनको बेसिकली इंडिकेट करने के लिए पर्शियंस यूज किया करते थे हिंदू वर्ड को। शुरुआत में ज्योग्राफिकल टर्म रही, धीरे धीरे अब इसमें रिलीजियस एलिमेंट्स भी आपस में साथ में जुड़ने लगे। इस पीरियड के दौरान और अर्ली मिडिवल पीरियड के दौरान अब ये geographical term religious cultural meaning भी लगातार गेन करती हुई चली गई। और आज की तारीख का मॉडर्न डे हिंदुइज्म सही मायने में हम देखें तो जो दुनिया के बाकी रिलीजन्स हैं उनसे कई मायने में ज्यादा फ्लेक्सिबल है, टॉलरेंट है, अलग है। जैसे मॉडर्न डे हिंदुइज्म का कोई एक फाउंडर नहीं है, एक फिक्स्ड किताबों का कैनन नहीं है, एक मेजर बिलीफ सिस्टम्स क्या-क्या होने चाहिए कोडिफाइड नहीं है, इसके अलावा ऑर्गेनाइज्ड प्रीस्टहुड नहीं है, सबकी अपनी छूट है। कोई अगर आज की तारीख में भी यक्ष यक्षिणी की पूजा करना चाहता है पूरी तरह फ्री है, नागाज नागीज या नागिनीज की पूजा करना चाहता है पूरी तरह फ्री है, कोई स्कल्पचर्स की पूजा करना चाहता है पूरी तरह फ्री है, ट्रीज की पूजा करना चाहता है पूरी तरह फ्री है, किसी डिफरेंट गॉड की भगवान की पूजा करना चाहता है पूरी तरह फ्री है, एक के साथ दूसरे भगवानों की पूजा करना चाहते हैं पूरी तरह फ्री है। इसका मतलब मॉडर्न डे हिंदुइज्म में बहुत ज्यादा वैरायटी है, प्रैक्टिसेस में बहुत ज्यादा वैरायटी है, ट्रेडिशंस में बहुत ज्यादा वैरायटी है। और कई सारे स्कॉलर्स का यह भी आर्ग्यूमेंट है कि हिंदुइज्म को रिलीजन के साथ-साथ एक सोशो कल्चरल प्रैक्टिसेस के सेट के तौर पे देखा जाना चाहिए जो बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है, जिसको जैसा मन करे उस तरीके से उसको आप फॉलो कर सकते हैं। इसका मतलब हिंदुइज्म अगर रिलीजन के तौर पे आप देखें तो इसको आप सिंगुलर एंगल से मत देखिए, इसको आप प्लूरल एंगल से देखिए। बहुत अलग-अलग मायने इसके हो सकते हैं और सभी अलाउड हैं। और ये जो पीरियड रहा 500 साल का, 200 बीसी से लेकर 300 सीई तक का, इसमें कई सारे ऐसे प्रैक्टिसेस का एवोल्यूशन हमें देखने को मिलता है जिनको आप मॉडर्न डे हिंदुइज्म या उस प्रैक्टिसेस के साथ एसोसिएट कर सकते हैं। यही वो पीरियड रहा जिसको आप हिंदू पैंथियंस के एवोल्यूशन का फॉर्मेटिव फेज कह सकते हैं, शुरुआती दौर कह सकते हैं। कई सारे जो डाइटीज हैं ये इंपॉर्टेंट फोकल पॉइंट रहे इस पीरियड के वैदिक लिटरेचर में जो हमें मेंशन होते हुए दिखाई देते हैं। और इन्हीं सेंचुरीज में हमें किस तरह का डिवोशन होगा, सुप्रीम डिटीज का एवोल्यूशन होते हुए दिखाई देता है, टेम्पल्स बनते हुए दिखाई देते हैं। और टेम्पल सिर्फ कॉमन प्लेसेस पे ही नहीं, कम्युनिटी प्लेसेस पे ही नहीं, घरों में भी उनकी स्थापना होती हुई दिखाई देती है।
और यही वो पीरियड है जहां थीस्टिक ट्रेंड्स हमें इवॉल्व होते हुए दिखाई देते हैं, जिनको आप बाद में लेटर उपनिषद के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। और ये प्रोसेस कहीं ज्यादा क्लियरली विजिबल हमें दिखाई देती है जो हमारे दो एपिक्स हैं, महाभारत एंड रामायण। नया जो डिवोशन की रिलीजियोसिटी है जो हमें भगवत गीता में, पुराणास में देखने को मिलती है, कहीं ना कहीं उसका रिफ्लेक्शन इस पीरियड पे हमें बहुत स्ट्रांगली पड़ता हुआ दिखाई देता है। तो हमें टेक्सचुअल सोर्सेज के साथ साथ archaeological sites, sculptures, coins, inscriptions, important data के तौर पे उनको भी एनालाइज करना होगा, तभी पूरी पिक्चर आप प्रॉपरली फ्रेम कर पाएंगे। जैसे अगर अर्ली टेक्सचुअल रेफरेंसेस आप देखें डिवोशनल प्रैक्टिसेस के, जो हमें मिलते हैं बुद्धयान गृह सूत्रा में, वो हमें बताते हैं कि जो डीटीज की है, भगवानों की इमेजेस है, उसकी वर्शिप कैसे की जाती थी, किस तरीके से कौन सी सेरेमनीज होती थी, कि जब किसी का जन्म होता था, पहली बार घर को छोड़ता था, कौन-कौन से रिचुअल्स उस वक्त किए जाते होंगे। सिमिलरली गौतम धर्म सूत्रा की आप बात करें तो किस तरीके से गॉड्स की जो इमेजेस हैं उसको आप हाउस होल्डर स्टेज के साथ एसोसिएट करके देख सकते हैं। सिमिलरली पतंजलि की जो महाभाष्य हैं वो मेंशन करती हैं जो हमारे डीटीज हैं लॉर्ड शिवा, स्कंदा एंड विशाखा, उनके बारे में। अर्थशास्त्र रिकमेंड करते हैं कि टेम्पल्स बनाई जानी चाहिए, खासतौर से गार्जियन डेटी के, जो मतलब पूरे टाउन या पूरे राज्य का प्रोटेक्शन करें। और गार्जियन डीटी के जो टेम्पल हैं इसको कहां बनाएंगे आप? सिटी के सेंटर में। इसके अलावा अर्थशास्त्र ये भी कहते हैं कि जो डीटीज हैं इनके चार सिटी गेट्स पे भी आपको टेम्पल या उनकी स्थापना करनी ही चाहिए। इसके अलावा टेक्स्ट ये भी कहते हैं कि आपको मेन गार्जियन डीटी के अलावा जो बाकी लोगों के भगवान हैं, गॉड हैं, डीटीज हैं, उनकी भी स्थापना आपको करनी चाहिए। इसके अलावा अर्थशास्त्र में हमें टेम्पल की क्या प्रॉपर्टी होगी, किस तरह की इमेजेस उसमें होंगी, कैसे क्रॉप्स उनके लिए उगाई जाएंगी, क्या कैटल्स उनके होंगे, कौन स्लेव्स होंगे, क्या उनके फील्ड्स होंगे, किस तरह के हाउस होंगे, मनी, गोल्ड कॉइन्स, किस तरीके से टेम्पल या प्लेसेस ऑफ वर्शिप के साथ क्या एसोसिएशन होगा, इसके बारे में भी हमें अर्थशास्त्र में इंफॉर्मेशन मिलती है। जो अर्लीएस्ट शुरुआती दौर के इंस्क्रिप्शन रेफरेंसेस हैं, आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स हैं हिंदू टेम्पल्स के, वो भी हमें इस, इस 500 साल के पीरियड में ही देखने को मिलते हैं। जैसे हेलिडोरस का जो बेसनगर पिलर इंस्क्रिप्शन है वो हमें एक पिलर के इंस्टॉलेशन के बारे में बताता है जो कि भगवान विष्णु के मंदिर से संबंधित है। इसके अलावा सेकंड सेंचुरी का जो नागरी इंस्क्रिप्शन है वो हमें संकर्षणा और वासुदेव जी के मंदिरों के बारे में काफी इंफॉर्मेशन हमें देते हैं। इसके अलावा ऐसे मंदिर, ऐसे टेम्पल्स जिनको डेडिकेट किया गया मतृकास मतलब सेवन मदर्स कहां मिले हैं? सोख में। इसके अलावा लक्ष्मी जी का मंदिर अतरंजी खेरा में, इसके अलावा गुडीमलम में शिव जी का मंदिर, इसके अलावा जो हमें टेम्पल्स मिलते हैं जो डिवोटेड हैं भगवान विष्णु को, भगवान शिव को, नागार्जुन कोंडा में, उनके बारे में भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन इसी पीरियड के दौरान में स्टैब्लिश होती हुई देखी गई है। इसके अलावा चाहे पत्थर स्टोन के या टेरिकोटा स्कल्पचर्स हों, कई सारी साइट्स हमें मिलते हैं मथुरा के आसपास, जो हमें इस वक्त पॉपुलर कल्ट्स रहे, यक्षाज, यक्षिनीज, नागाज, नागीज। इसके अलावा धीरे धीरे किस तरीके से ब्राह्मणिकल ट्रेडिशन या जो रिलीजियस उदय अर्ली हिंदुइज्म इस पीरियड में देखा गया, उसमें कैसे वो समाहित होते चले गए, इसके बारे में भी हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। इसके अलावा जो नए इमर्जिंग कल्ट्स हैं कि भगवान शिव की पूजा, भगवान विष्णु की पूजा या गॉडेस दुर्गा जी की पूजा कैसे शुरुआती दौर में देखी गई, इसके बारे में भी हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। ये जो 500 साल का पीरियड है 200 बीसी से 300 CE का, इसमें कई सारे सेक्टेरियन कल्ट्स के बारे में डेवलपमेंट देखने को मिलता है। किस तरीके से एक सुप्रीम गॉड का उदय होता है, इसके अलावा सुप्रीम गॉड के साथ साथ बाकी गॉड्स को पूजा पाठ करने की पूरी फ्रीडम होती है। ये जो आइडिया रहा ट्रायड का, ब्रह्मा विष्णु महेश का, इसका भी शुरुआती दौर इसी पीरियड में देखने को मिलता है, जो बाद में महाभारत में हमें और ज्यादा एविडेंट होता हुआ दिखाई देता है। क्लियरली पुराणाज में और ज्यादा कोडिफाइड होता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा ब्रह्मा जी का क्या रोल होगा, विष्णु जी का क्या रोल होगा, शिव जी का क्या रोल होगा, किस तरीके से ब्रह्मा जी को एसोसिएट किया गया क्रिएशन के साथ, विष्णु जी को प्रिजर्वेशन के साथ, शिव जी को डिस्ट्रक्शन के साथ, ये भी इस पीरियड में उसके एलिमेंट्स भी इवॉल्व होते हुए दिखाई देते हैं। क्या डिफरेंट प्रिंसिपल्स रहे, क्या डिवीजन ऑफ लेबर रहा। ब्रह्मा जी को एसोसिएट किया गया राजास के साथ, क्रिएटिव एक्टिव प्रिंसिपल, विष्णु जी को सत्वा के साथ, अनअटैच्ड पैसिव प्रिंसिपल, शिवा को तमस के साथ, dark fierce principle, Rudra principle. इसके अलावा कई सारी जगह, कई पुराणाज में भगवान को हमें इस तरीके से भी ऑपरेट करते हुए देखने को मिलते हैं कि किस तरीके से एक भगवान है जो हो सकता है कि कुछ लोग उनको सुप्रीम माने, लेकिन दूसरे भगवानों को पूजा करने में, मानने में उनको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों, आज का हमारा लेक्चर 27 जो कि चार इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर करता है, फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट्स को, आस्तिक और नास्तिक स्कूल्स को, वर्शिप ऑफ यक्ष, यक्षिणी, नागाज एंड नागीज को, वैदिक रिचुअल्स को, पुराणिक हिंदुइज्म को, यहीं समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है दोस्तों आज का ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, जय भारत।